एक तो udaipur को 20 श्रेणी का शहर नहीं बनाया गया, तो ये लोगों को बहुत लंबे समय से इंतजार है। दूसरा जो मानसी वाकल योजना बनाई गई 75 में, उसके बाद में जिस स्पीड से डेवलपमेंट होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। तो लोगों को बहुत सारी इन सरकारों से आशा रहती है।
udaipur को B2 श्रेणी की बहुत जल्द ज़रूरत भी है। कर्मचारी होने के नाते हम मांग भी करते हैं कि अगर ऐसा करते हैं और जब ये कड़ी जुड़ जाएगी तो शायद इस बार संभावना है कि वो B2 की श्रेणी मिल जाएगी। तो उससे modi जी के पलड़े के भारी के रूप में देख रहे हैं हम लोग।
जिस प्रकार से udaipur का डेवलपमेंट होना चाहिए, जैसे जोधपुर का हुआ और जयपुर का हुआ, udaipur में सुखाड़िया साहब के बाद में डेवलपमेंट कम हुआ। ये चीज़ लोगों को बहुत सालती है।
अच्छा है, जिस प्रकार modi जी और amitshah की जोड़ी ने गुजरात को डेवलप किया है, उसी प्रकार राजस्थान को भी वो डेवलप करे।
देखो, यहाँ तो टूरिस्ट के ऊपर डिपेंड है पूरा। और हालांकि अभी हो रहा है काम, पहले udaipur में काम नहीं हुए थे, पर अब काम हो रहा है udaipur में। आप देख रहे हो सड़कों में, सेक्टर की तरफ भी देख रहे हो, अभी काम हुआ है।
और इस बार वोट किन चीज़ों पर पड़ने वाले हो?
देखो, वैसे पूरे अपने देश में देखी जाए तो modi जी की लहर चल रही है और हम भी परम भक्त हैं modi जी के, तो हम तो यही चाह रहे हैं और यही चाहेंगे कि
परम भक्त का टैग दे दिया है आपने।
हम तो modi जी के देखो शुरू से ही रहे और अभी भी है, आगे भी रहेंगे।
modi जी को लेकर कैसे विजन से आप सोच रहे हैं कि उन्हें प्रधानमंत्री बनना चाहिए तीसरी बार?
तीसरी बार जरूर बनेंगे प्रधानमंत्री modi, कोशिश जारी।
नहीं, मैं आपसे कारण पूछ रहा हूँ।
प्रधानमंत्री दोनों साथ है, देखो आगे और आगे तक जाएंगे। और
आपको वो जोड़ी पसंद आ रही है, मुझे ऐसा लग रहा है आप वो जोड़ी पसंद करते हैं।
जी सर।
मेरे पीछे आप झील देख पा रहे हैं, क्योंकि मैं झीलों की नगरी में हूँ, मैं mewar घराने की नगरी में हूँ। udaipur ये शहर बड़ा ही खूबसूरत शहर, जहाँ से कई ऐसे बड़े नेताओं का उदय हुआ, कई ऐसे बड़े नेता निकले जिन्होंने राजस्थान की राजनीति को सींचा। वहीं udaipur में मुकाबले की बात करें तो कहा जाता है कि त्रिकोणीय है, लेकिन यहाँ पर सीधी फाइट बताई जाती है दो पूर्व प्रशासनिक अधिकारियों के बीच। congress ने टिकट दिया है पूर्व आईएएस ताराचंद मीणा को, ashokgehlot के वो करीबी बताए जाते हैं। और udaipur वो टूरिस्ट स्पॉट जहाँ पर कहा जाता है कि यहाँ की इकोनॉमी, यहाँ के लोगों का रहन सहन, इनके तमाम जीविका, इकोनॉमी पर जो चीज़ें हैं वो टूरिज़्म पर भी आधारित है। यहाँ पर कुछ आसपास प्लांट भी हैं जहाँ से लोगों के घर चलते हैं, जो इनकी आजीविका का माध्यम है। लेकिन ये झीलों की नगरी की राजनीति ऐसी ही उथल पुथल गोते खाती है जिस प्रकार से इस झील की लहरें जब यहाँ पर वाटर लेवल बढ़ता है, जब यहाँ पर पानी का जो माध्यम है वो बढ़ता है।
लेकिन इस udaipur में मैं ये जानने आया हूँ कि जब तीन प्रत्याशी मैदान में हैं, भाजपा ने मन्नालाल रावत को उतारा है, ताराचंद मीणा एक तरफ है, वहीं प्रकाश चंद्र बूझ के नाम का ऐलान भारत आदिवासी पार्टी ने किया है। और इस सीट पर जैसे हम बात करें बांसवाड़ा डूंगरपुर, तो वहां पर congress पार्टी ने अभी प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया है। वहां पर संभावनाएं बताई जा रही है गठबंधन की कि हो सकता है भारत आदिवासी पार्टी और congress का। लेकिन मैं तो udaipur का मिजाज जानने आया हूं। हम आपको ये बताने आए हैं कि udaipur की जनता क्या मुद्दे लेकर, क्या मुद्दों को सोचकर, जहन में रखकर इस बार वोट करने वाली है, किसके पक्ष में यहाँ का मतदान ज़्यादातर होगा, कौन यहाँ से दिल्ली जाएगा। हालांकि विधानसभा क्षेत्रों की बात करूं udaipur की, तो udaipur जो मेन शहर, जो सीट है, वो अधिकतर समय भाजपा के पास रही है। और इस समय जो देश के एक प्रमुख राज्य के राज्यपाल हैं गुलाब चंद कटारिया, वो udaipur के ही रहने वाले, वो भी राजनीति राजस्थान के बड़े दिग्गज नेता रहे। लेकिन ये फतेह सागर जो है पीछे मेरे, ये उस झील के आसपास की एक सड़क, एक पाल है और यहाँ पर लोगों का शाम के समय इस प्रकार से घूमना, टहलना, वॉक करना, ये लगातार चलता रहता है। हम इन लोगों से जानते हैं कि कैसी राजनीति udaipur की रहने वाली है। क्या नाम है सर आपका?
भैरूलाल कलाल।
भैरूलाल जी, क्या करते हैं आप?
मैं शिक्षक हूँ साहब।
शिक्षक हैं।
जी सर।
कैसा है udaipur में शिक्षा व्यवस्था, कैसी है, कोचिंग और स्कूल वगैरह सब चीज़ें?
काफ़ी अच्छा है सर। बाहर के लड़के भी काफ़ी आके यहाँ अपनी स्टडी कर रहे हैं।
बाहर के लोग तो आते ही हैं, टूरिस्ट स्पॉट है।
बिल्कुल।
कितनी आधारित है यहाँ के लोगों की आजीविका ये टूरिज्म पर?
काफ़ी, मतलब यूँ समझो 80% टूरिज्म पर आधारित।
80% टूरिज्म पर है।
क्योंकि यहाँ जो होटलें जो है ना, इतनी ज़्यादा मात्रा में है और काफ़ी इसी से चल रहा है।
आजकल मैं एक नया चलन देख रहा हूँ udaipur में कि जिनको खाना बनाने का शौक है वो घर में क्लाउड किचन खोलकर टूरिस्टों को खाना खिला रहे हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल है।
इस प्रकार की चीज़ें चल रही है।
बिल्कुल, क्योंकि वो जिस क्वालिटी का खाना या उनकी मनपसंद का जो खाना चाहते हैं ना, वो उनको मिल जाता है यहाँ।
आपका मनपसंद राजनेता कौन है? यहाँ udaipur के परिप्रेक्ष्य में नहीं पूछ रहा हूँ, पूरे देश में आप जब से देख रहे हैं राजनीति।
सर अभी मैं गवर्नमेंट कर्मचारी होने के नाते
नहीं, आप अपना एक फेवरेट पॉलिटिशियन तो बता सकते हैं कि भाई मैं इस राजनेता को बड़ा पसंद करता हूँ, इनको सुनता आया हूँ।
मैं देश हित में तो modi जी को पसंद करता हूँ।
देश हित में modi जी को पसंद करते हैं। क्या लग रहा है इस बार आंकड़ा दे रहे हैं भाजपा 400 पार और तमाम,
संभावना तो पूरी है, फिर आगे जनता की मर्जी।
और udaipur की संभावना
udaipur की संभावना modi जी के साथ ही है।
modi जी के साथ ही है। ऐसा तो नहीं है कि ये सीट भाजपा की रही है विधानसभा चुनावों के लिहाज से भी,
ये सब वो भाजपा की रही है तो भाजपा की ही रहेगी वो।
आप तो कह रहे हैं भाजपा की रही है। ठीक है सर, आपका क्या नाम है?
शेर सिंह चौहान नाम है मेरा जी, मैं शिक्षक हूँ जी।
आप भी शिक्षक हैं, साथ में एक ही स्कूल में तो नहीं पढ़ा रहे हैं आप?
नहीं, हम अलग अलग स्कूल में हैं जी।
क्या है शेर सिंह जी udaipur का मिजाज?
udaipur का मिजाज लोगों को लंबे समय से, एक तो udaipur को 20 श्रेणी का शहर नहीं बनाया गया, तो ये लोगों को बहुत लंबे समय से इंतजार है। दूसरा जो मानसी वाकल योजना बनाई गई 75 में, उसके बाद में जिस स्पीड से डेवलपमेंट होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। तो लोगों को बहुत सारी इन सरकारों से आशा रहती है, पर मेरा ये कहना है कि जिस प्रकार से udaipur का डेवलपमेंट होना चाहिए, जैसे जोधपुर का हुआ और जयपुर का हुआ, udaipur में सुखाड़िया साहब के बाद में डेवलपमेंट कम हुआ। ये चीज़ लोगों को बहुत सालती है। ये
फिर भी और क्या मुद्दे रहेंगे? एक तो आप डेवलपमेंट कह रहे हैं, कोई सौंदर्यकरण की भी चीज़ें यहाँ पर कमी लगती है क्या? क्योंकि मैं जब कुछ सालों पहले आया था तब भी ये पाल वैसी ही थी, इसमें शायद पेंट वगैरह की चीज़ें और तमाम चीज़ें थोड़ी कम देखने को मिली।
यहाँ टूरिज्म बहुत है, पर जो पुराने जितने भी राजा महाराजाओं के टाइम में उदय सागर हुआ, फतेह सागर हुआ, पिचोला हुई, उसके बाद में जिस तरह से डेवलपमेंट होना चाहिए था राजनेता द्वारा, उतना हो नहीं पाया और उसका कोई कारण रहा होगा। उसके अलावा वर्तमान समय में बहुत सारी टूरिज्म को लेकर आशा है। दूसरा जो हम शिक्षक के नाते कहना चाहेंगे कि ये आदिवासी बेल्ट है पूरा, यहाँ पर दूर दराज के जितने भी विद्यालय हैं वहाँ पर जैसे कोटड़ा बेल्ट हुआ तो वहाँ शिक्षकों की बहुत कमी है, उनके रहने की सुविधाएं नहीं है, आवागमन के साधन नहीं है और आदिवासी बालकों को बहुत कम शिक्षक मिल पाते हैं। तो बहुत सारी ऐसी सीनियर सेकेंडरी सेकेंडरी है जहाँ 2-2, 3-3 अध्यापक के भरोसे 500-700 बच्चे पढ़ते हैं। इसके अलावा दो दूरस्थ के इलाके हैं। अभी जो आरटी
फिर भी यहाँ पर देखा जाए तो इस बार दो प्रशासनिक अधिकारियों के बीच सीधी फाइट देखी जा रही है। दोनों पढ़े लिखे हैं, एक IAS रहे हैं, एक और दूसरी सेवा में रहे हैं। तो ऐसे में किसकी तरफ जनता ज़्यादा सोचती है कि भाई अगर हम इन्हें चुन कर लाएँ तो udaipur में जो आप डेवलपमेंट की बातें कर रहे हैं वो हो सका कि साकार हो जाए?
पूरे udaipur में नहीं, पूरे देश में नहीं, पूरे मतलब प्रदेश के अलावा देश में अभी modi जी का जादू चल रहा है और हर आदमी modi जी को देख के वोट दे रहा है। उस नाते bjp का पलड़ा भारी लग रहा है।
आपके तो गुजरात भी करीब ही आता है,
और गुजरात भी करीब आता है और हम जहाँ भी हमारा, मैं भी एक शिक्षक नेता होने के नाते पूरे राजस्थान में घूमता हूँ, तो पूरी जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ माहौल modi जी के पक्ष में कुछ ज़्यादा ही लग रहा है।
माहौल दिख रहा है आपको, माहौल बता रहे हैं शेर सिंह जी। आप क्या नाम है आपका?
नवीन व्यास।
नवीन व्यास।
जी सर।
व्यास साहब, शेर सिंह जी के माहौल बताने की तरह आपकी कुछ अलग राय है या वही आप भी सोच रहे
सर माहौल तो modi जी के पक्ष में ही है, लेकिन शिक्षक होने के नाते udaipur बिल्कुल सर,
हैं? हाँ, आप भी शिक्षक हैं? आप चार शिक्षकों की चौकड़ी तो नहीं घूम रही है?
चौकड़ी तो क्या कहे, लेकिन हम भी एक तरह से चर्चा के रूप में यहाँ बैठे हुए हैं। और udaipur को B2 श्रेणी की बहुत जल्द ज़रूरत भी है। कर्मचारी होने के नाते हम मांग भी करते हैं कि अगर ऐसा करते हैं और जब ये कड़ी जुड़ जाएगी तो शायद इस बार संभावना है कि वो B2 की श्रेणी मिल जाएगी। तो उससे modi जी के पलड़े के भारी के रूप में देख रहे हैं हम लोग।
मतलब यहाँ की जनता तो modi जी के पक्ष में मुझे, आप भी शिक्षक हैं सर, पूछना पड़ेगा नहीं मुझे लगता है।
मैं भी शिक्षक हूँ।
जी, क्या नाम है आपका?
नहीं, कोई बात नहीं। मेरा नाम सतीश जैन है और हमारी तो इच्छा है जिस प्रकार modi जी और amitshah की जोड़ी ने गुजरात को डेवलप किया है, उसी प्रकार राजस्थान को भी वो डेवलप करे। हमें ये लगता है
फिर भी 10 साल केंद्र में हो गए सरकार को, आपका गुजरात से ही लगता हुआ इलाका है, आप गुजरात का एग्जाम्पल दे रहे हैं, लेकिन फिर भी कमियां दिखाई दे रही है udaipur की, जैसे मैंने अभी तीनों आपके दोस्तों से बात की। और आप कुछ मुझे बताइए यहाँ के क्या मुद्दे हैं, क्या और कमियां रह गई हैं? कुछ इन्होंने चीज़ें बता दी, कुछ आप बताइए क्या मुद्दे रहेंगे udaipur के इस बार जब udaipur की जनता वोट करेगी तो?
udaipur को बार बार राजनेताओं द्वारा ये आश्वासन दिया जाता है, जो हमारी मुख्य नदी है जो शहर के बीच से होकर जा रही है आयड़ नदी, उस आयड़ नदी को बार बार राजनेताओं द्वारा कहा जाता है कि इसको वेनिस बना देंगे, लेकिन आज तक उस नदी में कोई काम नहीं हो रहा है। अभी पिछले साल से नगर निगम ने उसमें ज़रूर कुछ काम किया है, लेकिन अभी भी वो मूर्त रूप अभी तक आया नहीं है, तो
मतलब जैसा जनता चाह रही है वैसा काम नहीं हो पा रहा,
वैसा काम नहीं हो पा रहा है। तो हो सकता है कुछ कमियां रही हो इसमें, लेकिन हम ये चाहेंगे कि इस सरकार में वापस जब रिपीट हो ये सरकार तो udaipur को भी
आप ठान चुके हैं रिपीट करने का।
हम नहीं, जनता का जो मानस हम देख रहे हैं पूरे देश में जो एक माहौल चल रहा है उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ कि वापस रिपीट तो होना ही है। तो इस बार जब सरकार बने तो udaipur को भी प्रायोरिटी पे लिया जाए और अच्छे अच्छे काम हो udaipur.
अच्छे अच्छे काम हो, ठीक है। क्या करते हो छोटू?
स्कूल जाते हैं।
स्कूल जाते हो? कौन सी क्लास में हो?
6।
6th। कौन है देश का प्रधानमंत्री?
narendramodi.
narendramodi. और राष्ट्रपति?
Bhajanlal.
Bhajanlal जी। भजनलाल जी मुख्यमंत्री हैं राजस्थान के। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सीख जाओगे। आपका क्या नाम है?
मेरा दौलत सिंह नाम है।
दौलत सिंह जी। क्या है, दौलत वाले लोग हैं udaipur में तो।
नाम है दौलत नाम सर जी।
आप है कि नहीं दौलतमंद?
नहीं सर, नाम है, अब कोशिश जारी है।
नाम है, कोशिश जारी है। क्या करते हैं?
मैं सर टैक्सी का काम करता हूँ, टूर एंड ट्रैवल्स का। हाँ जी
टूर्स एंड ट्रेवल्स का। यहाँ के तो आजीविका टूर्स एंड ट्रेवल्स पर काफ़ी निर्भर है।
जी बिल्कुल।
क्या है चीज़ें यहाँ की टूर्स एंड ट्रेवल्स को लेकर, सड़कों को लेकर, कनेक्टिविटी को लेकर, होटल्स को लेकर, आप जिस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं उस पर क्या इम्प्रूवमेंट के और स्कोप्स हैं,
देखो यहाँ तो टूरिस्ट के ऊपर डिपेंड है पूरा, और हालांकि अभी हो रहा है काम, पहले udaipur में काम नहीं हुए थे पर अब काम हो रहा है udaipur में। आप देख रहे हो सड़कों में, सेक्टर की तरफ भी देख रहे हो, अभी काम हुआ है।
और इस बार वोट किन चीज़ों पर पड़ने वाले हो?
देखो वैसे पूरे अपने देश में देखी जाए तो modi जी की लहर चल रही है और हम भी परम भक्त हैं modi जी के, तो हम तो यही चाह रहे हैं और यही चाहेंगे कि
परम भक्त का टैग दे दिया है आपने।
हम तो modi जी के देखो शुरू से ही रहे और अभी भी है, आगे भी रहेंगे।
ताराचंद मीणा congress फाइट में है, भारत आदिवासी पार्टी भी यहाँ पर है, प्रकाश चंद्र बूच उन्होंने प्रत्याशी उतारा है। कुछ होने वाला है त्रिकोणिया या फिर दो लोगों में भी कुछ फाइट नजर आ रही है?
नहीं देखो, चेहरा आज की आम public जो देख रही है वो सीधा modi जी को देखती है।
आप लोग सांसद नहीं चुन रहे हैं सीधा, आप तो modi के नाम पर ही सांसद को भी वोट,
बस बस modi जी को देख के लोग वोट करते हैं।
हाँ, modi जी को देखकर आप वोट दे रहे हैं। कुछ और लोग भी मुझे यहाँ पर मिल गए हैं। आपका क्या नाम है सर?
बाबूलाल।
बाबूलाल।
बाबूलाल जी क्या करते हैं?
फर्नीचर का काम करता हूँ सर।
फर्नीचर का काम करते हैं। क्या है मजबूती यहाँ udaipur में, किन मुद्दों को लेकर वोट होने वाला है इस बार?
इस बार देखो modi जी का
modi जी मुद्दा नहीं है सर, modi जी तो प्रधानमंत्री हैं, modi जी मुद्दा नहीं है ना। मैं मुद्दा पूछ रहा हूँ, किन मुद्दों पर वोट होने वाले हैं इस बार?
अभी देखो क्या होने वाला आगे देखो।
आप udaipur के लोकल हैं?
सही सर, भीम का हूँ मैं खास।
भीम के हैं आप, ठीक है। भीम में विधायक कौन है? नहीं, आपको नहीं पता, कोई बात नहीं। बताइए, modi जी को लेकर कैसे विजन से आप सोच रहे हैं कि उन्हें प्रधानमंत्री बनना चाहिए तीसरी?
तीसरी बार जरूर बनेंगे प्रधानमंत्री modi, कोशिश जारी है।
नहीं, मैं आपसे कारण पूछ रहा हूँ।
प्रधानमंत्री दोनों साथ है, देखो आगे और आगे तक जाएंगे और।
आपको वो जोड़ी पसंद आ रही है, मुझे ऐसा लग रहा है आप वो जोड़ी पसंद करते हैं।
जी सर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये एक मिजाज हमने यहाँ पर जानने को। आपका क्या नाम है सर? क्या नाम है आपका? बात नहीं करेंगे आप, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ये हमने अभी कुछ लोगों की राय ली है। आगे जो पाल का मुख्य एक इलाका बताया जाता है जहाँ पर एक्वेरियम आगे लिखा हुआ है, वहाँ भी हम जाएंगे और लोगों से और बात करेंगे। अभी हमने एक छोटी यहाँ पर चर्चा की है लोगों से, क्या मुद्दे हैं udaipur के। जैसे एक नदी का हमको मुद्दा बताया गया कि नदी में काम नहीं हुआ है, वो udaipur शहर के बीच से गुजरती है और वहाँ पर नेता लगातार आश्वासन देते हैं कि उस पर हम काम कराएंगे, सौंदर्यीकरण होगा, लेकिन नहीं होता है। वहीं टूरिज़्म को लेकर, टूरिस्ट को लेकर भी अलग अलग मुद्दे हैं। ऐसे में udaipur की जनता किसके पक्ष में वोट करेगी हमने आपको दिखाया, लेकिन लगातार हम आपको ऐसी रिपोर्ट्स दिखाते रहेंगे। आप देखते रहिए राजस्थान चौक।